कि जिन्दगी में तीन रास्ते हैं और इन तीन रास्तों में से आप किस रास्ते पर चलोगे, वो चौईस सिर्फ आपकी है वो डिसीजिन आपके लिए, आपके सिवा और कोई नहीं ले सकता पहला रास्ता जो guaranteed failure की तरफ जा रहा है वो है डर का रास्ता failure का डर बढ़ा ख़तरनाग रास्ता है यह है अब बहुत लोग इस रास्ते पर चल रहे हैं कुछ नहीं है वहाँ failure ही failure है जीते जी मढ़ जाओगे जो करना चाहते हो अगर वही नहीं किया तो क्या फाइदा इस सिंद्धी का सिर्फ जिंद्धी कटेगी जी नहीं पाओगे यह एक रास्ता है चूस करना है आपकी चॉइस एक दूसरा extreme है लालच का रास्ता कि फटा फट से बास get rich quick कि फटा फट से earning आ जाए कहीं से भी सीखना ना पड़े यह क्या बोरिंग काम बता रहे हूं सीखना बड़ेगा अरे भाई इसमें तो बहुत साल लग जाएंगे फटा फट से 6 महीने मैं किसी कंपनी में जाकर पैसा लगा हूं 50,000 6 महीने बाद 1,000,000 रुपे मिल जाएं यह मिल जाएं वो मिल जाएं अरे मुझे यह नहीं मिला मुझे वो नहीं मिला यह एक रास्ता है इसको बोलते हैं focus on earning लालास का रास्ता इन दोनों extremes के बीच में एक सून सारा सता है जो गयारेंटीड सक्सेस की तरफ जा रहा है वहां लर्दिंग का रास्ता है सीखने का रास्ता खेल का रास्ता खिलरी बनने का रास्ता विखारी बनने का नहीं भॉज़ड़ गो Пон्कि नहीं आये मिल गः है मिलेगा घृ इतना मिलेगा चितना प्सपनेяс नहीं सोचे क्यल और अपने फीड्ड के पके क्लाई को बनौ और होगा क्या, कि जैसे ही आप इस रास्ते पर चलोगे, चलते-चलते आपको पता भी नहीं लगेगा, और सच बतारो, पता भी नहीं लगेगा, कि कब आप एक नॉमल बीइंग से सुपर हुमन बजाओंगे। जादूगर, दुनिया के लिए जो एक जादू के जैसा होगा, आपके लिए खेल होगा, खेल, ध्यान से देखो अपने आस पास में, जो भी लोग जिस भी फिल्ड में सक्सेस्फुल हैं, वो क्या कर रहे हैं, क्या वो जादू नहीं हैं, जादू है, यह रहमान का म्यूजिक सब्सक्राइब, वो जोए कर दोने सब्सक्राइब, पहले जादू, जो हम कना मैजिक फिए घास काम्यों होता है enzyme cricket का match ते ठेख रहे हो मेंदर शीम दोनी को हशुआप्र शोट मारता हूं देख इता है क्या कर रहा है है घ्या कररहा है भाई यह आता है मैंड में कि फ्योग मैजिक मन करता है बार बार देखने का मन करता है किसी entrepreneur को देख रहे होते हैं बड़े लेवल पे business करते हुए अंदर से क्या वाद आती है आजे कमाल है यार जैसे में साथ होता था ज़िए मैंने नया-nया business शुरू किया तो उस टाइम पे जैसे ही मैं किसी भी successful entrepreneur की कहानी पढ़ता था मदलब कि उनकी autobiographies पढ़ता था या उनकी बाते सुनता था जो उन्होंने लिखा है success के बारे में वो पढ़ता था या उनके business को देखता था कि किस तरह का वो business कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं, कैसे तनी बड़ी टीम को manage कर रहे है कि मेरे अंदर से आता था मैंने का या रे बंदा है या क्या है कि मेर से तो छोटी छोटी चीजे मैनेज नहीं होती और इतनी चीजे मैनेज कर रहे है इतनी बड़ी टीम को मैनेज कर रहे है मेर से तो अपने गर में अपनी फैमिली मैनेज नहीं होती बच्चे नहीं होते और यह हजारों लोग की मैनेज कर रहा है कर किया रहा है हजारों काम कर रहा है कैसे गर यह किसी इंजान के लिए कासे पॉसे बड़ा business empire ख़ड आ कर दिया कैसे कर दिया scratch से आता है माइंड में तो मेरे मिर अदा रहा है लेकिन आज जब उन सारे onast हो सके तो इसको अपने अंदर तक जाने देना कि मैजिक मैजिक नाम की इस दुनिया में कोई चीज नहीं है कोई चीज नहीं है मैजिक नाम की सिर्फ खेल है और हम सब और हम सब आप भी और मैं भी इस दुनिया में चाहे कोई भी काम कर रहे हैं अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग खेल खेल रहे हैं हम सब खिलाडी है अलग-अलग फील्ड के खिलाडी है वस फरक क्या है किसी खिलाडी की observation पावर थोड़ी से कम-डा फृइए किthис नोस पर कमकाम किया है किसी ने ज्यादा काम किया है तो उसकी observation टिएशन पावर ज्यादा देफ़ आगी जिस वजन से वो उन्ह今 चीजों को देख पा रहा है जो और लोग देख करके में नहीं देख पारे और वोण चीजों को का रहा है जो और लोग करना दो चाहते हैं लेकिन कर नहीं सकते ह। क्योंकि वो उसको देखी नहीं पारें उसाफर क्या है किसी खिलाडी की प्रैक्टिस थोड़ी सी कम है किसी की ज्यादा है किसी की बहुत ज्यादा है और किसी की बहुत ज्यादा है इतनी ज्यादा कि आप सपने में में नहीं सोच सकते हैं एक मैजीशन दो मिनिट की ट्रिक द कि ara को किसी नहीं पता है हैं, स्टावारें मैजऑ कि नहीं कोई चीज Judith नहीं है, मेरी एक बाथ है जो अगर हो सके तो अपनी गाठ बांगलो, कि अगर इस दुनिया में कोई भी काम है जो आप दिल से करना चाहते हो, अपने अंदर से करना चाहते हो और उस काम को इस दुनिया में एक भी ऐसा इंसान है जो कर रहा है तो आप भी खेल खेल में उस काम को कर सकते हो कर लो खेल में उस काम को आप भी खेल में एक भी षान है तो कर सकते हो